Hey guys what's up and welcome back to my channel आज जिस वीडियो में आपन जो अंबॉक्सिंग और रिवीव करने वाले बाई ये Campus Brand के मैंने एक शूज मंगाया जो की काफी टेम हो गए था आपने Campus Brand के एक भी शूज को अपने चैनल मंगा के रिवीव नहीं किया था या इस बॉक्स का अंदर एक Campus Brand का नूली लॉंच आटिकल जिसका आर्टिकल नमबर है फ्लैस्ट न्यू और इसके जो अमार्बी है ना गाइस वो डबल टू डबल नाइन की है और आप सभी को पता है बाई के कैमपर्स के केस में MRP इसका क्या चलता है बाई बहुत ज्यादा MRP फिर बहुत ज्यादा डिसकाउंट सो लेट सी गाइस कि यह जो अपने को यह चूज लेने चाहिए यह काफी टाइम हो चुका यार काफी ब्रांड ने आ अपने बॉक्स में काफी टाम से देख रहो कि कंपनी यही पैटन का बॉक्स फॉलो कर रहा है ऐसे होते ना वो ट्रेंड वगिरा में नहीं कहा देगा उसमें यह लिए बॉक्स से लोग इस्तिमाल कर सकते हैं यह काफी अच्छी में पॉजिटिव वाइप डेफिनिटल आई बंदा में इस बढ़ते ना अपने वाली वाइप जोती ना वैजी वाइब आती है इस शुज मेरा अटेंशन जो सबसे पहले कीछता है ना वह क्या कीछता है इस शुर का बैक पोर्शन है यहां के नीचे की तरफ यह वाला यह काफी जबर्दरस मतलम आप पहले दरफ इसको बॉक्स में आपकी नजर पहले उसी वे बढ़ेगी और आप इसको देखते रहे हो आई मीन यह पीछे की तरफ आफ यह निवी ब्लू कलर का जो आप टीप यू का पोर्शन देख रहो ना इसके ओपर है ना कंपनी ने कुछ पर्फॉर्मेंस क्लिप करके ब्रैंडिंग की है और जितने इसके चुके एरिया में जो पोर्शन जो एक्सपाहंड के है ना बाइद आपको यहां से लेके यहां दख अपने को पोर्शन मिल जाता है इसके आप जब पूरे पैर देखे इसमें खड़े भी होते हो ना बाइट तो एक एडिशन होता ना बेसिकली तो वहाँ पे अपने हाँ वह मतलब में अच्छा लगा देखके कि मतलब हाँ अगर कंपनी कुछ देर यह तो उसका अपने को वह उसफुलनेस भी होना चाहिए वरना कुछ भी लिख देंगे कि इसका लेना नहीं देना नहीं और मतलब एक मार्केटिंग में बेचने के चक्कर में कुछ भी कोशिच करेंगा तो अनों अ यह कुछ अलग देने की कोशिच करेंगे तो इनकी क्लारिटी में को काफी सही लगी और जब मिसको हाट डालके मतलब दबा दबा चुब digital तो बहुत कड़क है इसकी कड़क मतलब जैसी दबा रहे वैसे ही वो अपने अंगुटे को पीछे फिक रहा है और आज कले कैसा भी है कि काफी लोग मतना काफी ओवरवेट हो चुक है अब मेरी परसनली बात कुर तो आहां 87 गाइस अपने को भी एक सूपर हाड़कोर शूच पी ग्री ने और एक नेवी ब्लू समझ रहे हो कि हा क्लारिडी थोड़ी सी मतलब है एक पर तो देखने मिल ने मिलता ही है अप पीछे की तरफ यहां पर शिंधे दिख लेदर से ओपर आपको की ब्रैंडिंग मिल जाईगी उसके लाब आप साइड में इस तरफ और यहां आपको क्या दिग रही या आडिकल का नाम क्या था मैं आपको पहले पता था क्या फ्लेश नियू और उसके भी उपर लिखा है कि इसका लिखा है उन्होंने के आपको आपको पहले आपको पहले पाथ यह फूल ट्राक्शन रखशन तो आप समझें वो चूश पहले के पाथ जो लुक्स है ना लुक्स पर काफी सही और अंदर वो comfort मतलब एक satisfactory लगता है शूस पर नेगे बाद कि हाम इने शूस पहने हैं यह यहां पर टाइट है यहां पर टाइट है यहां पर टाइट है यहां पर टाइट है एक दम true-to size जो size आपको लगता है ना बाई exactly वह इनका जो designer भी है वह काफी सही गाम गर रहा था है यह शूस दिखने में भी काफी अच्छे लगते एक और चीज़ आइड करूंगा ना में क्या पता है कि इसका पिछे की तर जो पहले में आपको बोला गाइस के हाइट आप वह काफी अच्छे मिलेगी में अच्छी क्वालिटी में और कोई option ज्यादा मिलते नहीं तो मैं बोलूंगा एक वाई तू ट्राय करना यह शूस के हाइट आप काफी अच्छी है असली फिनिशिंग की बात करें बाइस फिनिशिंग वाईस व्याइव रियली डान गुट मतला हाँ मैं जनरली आपको पता है अपन बाइस इस तारीफ नहीं करते ठीक है अगर यह शूस लेंगे ना तो यह डेफिनिटली मेरे साब से डूरेबिलिटी वाइस भी बोलो और जल्दी अट्रीस दबेंगे तो नहीं और इन्सोल बेस की ठीक है और ओर यहां का भी कमफर्ट आपको ठीक मिलेगा ठीक एक परफॉर्मेंस क्लिप भी लोग ने डाला है तो मेरे को लगता है कि भाई वो भी आपको थोड़ा है अपके वेट को थोड़ा बांसी बांसी करन में ऐसा नहीं कि भाई उनी को लेना कर उसके लावा भी कोई ऐसे से लोग है जिसे कि में को भी परसली काफी अच्छा लगा यार यह तो मतलब में भी लोगा न दिकत का है और इस वीडियो में जो सॉक्स का जो प्रदेशन किया ता भाई वह एक्स्क्लूजिव का रपी र दूंगा ठीक है मेक शूर यू बाई थू दाट लिंक अर्ली बद इस गाई थैंक यू सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो और लव यू गाई